रूपाली गांगुली, गौरव खन्ना और Sudhanshu Pandey star top TV show Anupamaa में इन दिनों काफ़ी ड्रामा चल रहा है। शो में पाखी के लापता होने के साथ शाह और कपाड़िया हाउस में भूचाल आया हुआ है। हालांकि चीजें जल्द ही ठीक होने वाली हैं। शाह फैमिली के साथ अनु, अनुज और वनराज भी पाखी के लापता होने से काफ़ी परेशान हैं। हालांकि अनुपमा को रोमिल पर शक है और वो उसका पीछा करती है। इसी दौरान उसे पता चल जाता है कि इस पूरे कांड के पीछे रोमिल का हाथ है। चलिए जानते हैं आने वाले एपिसोड में क्या बड़ा ट्विस्ट दिखाया जाएगा। अनुपमा के सामने राज खुल गया है कि पाखी के गायब होने के पीछे रोमिल का हाथ है। वो उसे डांटेगी है और उसे कोसेगी और कहेगी कि हमने तुझे अपने घर में जगह दी, तूने हमसे हमारी खुशियां छीन ली, तूने मुझसे मेरी बेटी छीन ली। सबसे कहती थी कि ये बच्चा है, बार बार गलतियां की तूने और तुझे बार बार माफ करते रहे। अनुपमा रोमिल को कहेगी कि तुझे एक बार भी बुरा नहीं लगा ऐसा करते हुए। वहीं रोमिल रोते हुए अनुपमा के सामने अपने मकसद को सही ठहराने की कोशिश करेगा। अनु रोमिल काफ़ी भला बुरा सुनाएगी। वह उन टीनेजर्स और यंगस्टर्स पर भी भड़केगी जो प्रैंक और सोशल मीडिया पोस्ट के नाम पर अपने काम के इफेक्ट के बारे में नहीं सोचते हैं। अनु रोमिल को घर ले आएगी। इधर रोमिल द्वारा सब कुछ कबूल करने के बाद अधिक उसे थप्पड़ मारेगा। अंकुश अनुज से पुलिस बुलाने के लिए कहेगा, लेकिन रोमिल ऐसा न करने के लिए कहे। हाँ, अनुज रोमिल पर अपना आपा खो देगा, लेकिन वो पाखी को ढूंढने को प्रायोरिटी देगा। अनुपमा रोमिल को कहेगी कि वह अपने दोस्त को फ़ोन करके पूछे कि पाखी कहाँ है और वो उसे फ़ोन को स्पीकर पर डालने के लिए कहेगी। वहीं रोमिल का दोस्त बताएगा कि पाखी बहुत परेशान कर रही थी, इसलिए उसने उसे नींद की गोलियां दे दी थी और सुबह उसने दरवाज़ा भी खोल दिया था, लेकिन फिर पाखी कहाँ चली गई इस बारे में उसे नहीं पता है। हो सकता है वो अपने घर चली गई हो। इसके बाद अनुपमा अनुज को फ़ोन पर सब कुछ बता देगी। इधर पाखी बदहवास हालत में नजर आती है और फिर वो चक्कर खाकर जमीन पर गिर जाती है। तभी कुछ गुंडों की नज़र उस पर पड़ती है। पाखी उनसे मदद की गुहार लगाएगी, लेकिन गुंडे पाखी को नोचने को तैयार दिखेंगे। वे पाखी को छूने की कोशिश कर रहे होंगे कि तभी वहां गुरु मां मालती देवी फरिश्ता बनकर पहुंच जाएंगी। मालती देवी पाखी को देखेंगी और पहचान जाएंगी कि वो अनुपमा की बेटी है। अब देखना दिलचस्प होगा कि क्या मालती देवी गुंडों से पाखी को बचा पाएंगी। फिलहाल आपकी क्या राय है इस खबर के बारे में, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। साथ ही अगर आप नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।